सभी लोग को नमस्कार नमस्कार। आज टारगेट की क्लास का डे टू है, मतलब ये वन मंथ का हम लोग ने ये जिम्मा लिया है कि इसको माने मैथमेटिक्स को बिना पेन का और बिना पेज का इसको हम लोग कर दें। तो पिछले क्लास में आप लोग ने देखा था कि चार टाइप का आपने हम लोग आपको करना सिखाया था। अभी टॉप, टॉपिक हमारा डोमेन रेंज है, अभी डोमेन रेंज चलेगा। तो आज इसके हम लोग आगे हम लोग करेंगे और देखेंगे कि क्वेश्चन पहले कैसे था और कैसे हम लोग उसको सॉल्व करते हैं। ये सारे डिस्कशन अभी हम लोग करेंगे। तो आइए हम लोग टाइप बाय टाइप, मतलब कोई अगर बुक के ऑथर हैं तो वह कैसे सोचेंगे, आपको कैसे सोचना है कि आपको बिना पेन और बिना पेज का, no pen no paper mathematics की सॉल्यूशन होगा, इसी बात को हम लोग करेंगे। तो समय अब हम लोग टाइप फोर तक कर लिए थे, चारों टाइप आपका क्लियर है श्रेया गुप्ता जी, या जो जो भी सज्जन बाद में वीडियो देखेंगे उनको, क्योंकि बहुत लोग का टाइम का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये यूट्यूब पर आपका ये <clears throat> डाउनलोड हो जाता है।
जी सर।
जो बच्चे हमारे मेंबरशिप लिए हुए होते हैं उनको दिखता है, तो हम लोग का यूट्यूब चैनल CREATORSSUPER30 पे ये आ जाता है। तो आज हम लोग टाइप फाइव से हम लोग करना चालू करेंगे। तो आइए टाइप फाइव, टाइप फाइव है हमारे पास। तो टाइप फाइव में हम लोग को यहां पर रेंज की आवश्यकता पड़ता है। तो आप देखेंगे कि इस टाइप के भी प्रश्न रहते हैं, A is equal to A sine x और यहां पर B cos x plus C। बिना पेन का बिना पेपर का इस प्रश्न का ए का रेंज आप बिल्कुल निकाल सकते हैं। इसके लिए ना तो आपकी पेन की आवश्यकता पड़ेगा और न ही पेंसिल की, ना, ना आपका पेज की आवश्यकता पड़ेगा। यहां पर केवल आपकी सोच आपको बदलना है। आप गौर से देखें कि पहले यहां ए और ये आपका बी हो गया।
अब यहां पर आप इसको मिला दें, यहां पर x पहले से लिए हुए आप यहां पर थीटा ले लिए, बिल्कुल आपने समझ गया है। यानी यह आपका हो जाएगा root under a square plus b square. यानी आप गौर से देखेंगे तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, b by root under a square plus b square. Cos theta बराबर क्या हो जाएगा, a by root under a square plus b square. यानी आपका यहां पर एक लॉजिक कहेगा कि अगर हम दोनों तरफ दोनों तरफ यहां पर आपको ये साइन थीटा कॉस थीटा हो गया, यानी यहां तक में अगर हम root under a square plus b square से मल्टीप्लाई कर दें तो इसको डिवाइड भी कर दें तो हमारे लिए ये सही होगा। यह बात क्लियर है? बिल्कुल। तब हमारे पास क्या हो जाएगा, यहां पर साइन थीटा, यहां पर आपका आपका सॉरी यहां पर आपका कॉस थीटा, यहां साइन थीटा, यानी root under a square plus b square, यहां पर cos theta into sine x और यहां पर <clears throat> sine theta into cos x plus c हो जाएगा। यह किसी का फॉर्मूला हो गया, किसकी फॉर्मूला हो गया, यह आपका, ये भी फॉर्मूला डायरेक्ट लिखना सिखाएंगे, यह साइन थीटा प्लस एक्स की हो गया। अब गौर से देखिए कि इसकी जो हैसियत है, यानी इसकी जो रेंज है माइनस वन और प्लस वन होगा, यानी माइनस वन होगा तो c minus root under a square plus b हो जाएगा, और मैक्सिमम होगा यानी c plus root under a square plus b square होगा। यानी a का रेंज कहां से कहां तक होगा, यह बात आप बिल्कुल समझ गए हैं तो आप हां बताएं, और नहीं समझे हैं तो यहां पर अब देखिए क्वेश्चन कैसे आता है। यहां पर हम आपको पाइथागोरस ट्रिक बताएंगे जिससे आपको बिना कैलकुलेशन किए हुए आप आंसर को दे सकते हैं। यानी यहां c minus root under a square plus b square और c plus root under a square plus b square, यानी यह वैल्यू को आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। यह वैल्यू को आप क्या निकाल सकते हैं, डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो आपको c में से घटाना पड़ेगा और c में जोड़ना पड़ेगा, तो आपका समय नहीं लगेगा। श्रेया गुप्ता जी यहां तक समझ गए बहुत बढ़िया से?
यस सर। हाँ सर।
अब यहाँ पर हम लोग पाइथागोरस ट्रिक का नाम लेंगे। जैसे ही पाइथागोरस ट्रिक तो लोग आदमी समझता है ट्रिक, नहीं भाई मैं तो बोल रहा हूँ पाइथागोरस ट्रिक। यानी यहाँ पर पाइथागोरस साहब का कथन था कि अगर n ऑड नंबर रहता है तो n होगा और n square minus one by two और n square plus one by two, यानी ऑड रहने पर एक ज्यादा होगा, क्योंकि इससे जो इसका जो डिफरेंस है वह एक का है। आइए हम लोग प्रैक्टिकली लाइफ में भी करके देखते हैं। यहाँ ये थ्री ले लिया तो थ्री के स्क्वायर नाइन, नाइन में से वन चले गए एट, एट बाई टू, तो यहाँ फोर, यहाँ से कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है। अब यहाँ पर देखिए श्रेया जी, यहाँ पर पाँच है, यहाँ बारह है, तो क्या निकालेंगे, एक यहाँ पर जोड़ देंगे, थर्टीन कर देंगे। यहाँ सात है, ट्वेंटी फोर है, आगे वाला वर्ड क्या होगा जल्दी बताइए,
Twenty five.
Twenty five, very good. अब यहाँ पर, यहाँ पर नाइन लेंगे, चालीस लेंगे, अगला क्या हो जाएगा फोर्टी वन। क्या आपने पेन लगाया?
Forty one. Nine sir.
नहीं लगाया। यहाँ ग्यारह है, सिक्सटी है, अगला क्या हो जाएगा बताइए।
Three one.
अगर यहाँ पर इवन रहेगा तो ये एन, और यहाँ पर एन बाई टू का स्क्वायर माइनस वन और एन बाई टू का स्क्वायर प्लस वन, पांच मिनट। अब यहाँ पर देखेंगे इवन रहेगा तो क्या होगा। अगर हम लोग यहाँ पर सिक्स लेते हैं, अब सिक्स का आधा कितने हो गए ना तुम्हारे, तीन हो गए, तीन के स्क्वायर नौ, नौ में से यहाँ आठ, इवन में दो बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, दो बढ़ेगा, यानी दस हो जाएगा।
Six.
अब तुम फटाफट बता, आठ पंद्रह कितने हो जाएगा जल्दी बताओ,
Seventeen.
सेवनटीन, बिल्कुल सही। अब यहाँ पर टेन ट्वेंटी फोर कितने हो गए।
Twenty six.
अब यहाँ पर तुम्हारे पास अगली जो है ना बारह है, थर्टी फाइव है, अगला क्या हो जाएगा
Thirty seven.
थर्टी सेवन। अब देखो इसको प्रश्न JEE वाला कैसे पूछ सकता है, इसको हम लोग अभी बातचीत करेंगे। आइए हम लोग देखते हैं। अगर आपको यहाँ पर पूछ दिया कि रेंज निकालिए, ए is equal to यहाँ पर बारह sine x plus thirty five cos x plus यहाँ फोर्टी दे दिया, क्या दे दिया जल्दी बताओ,
Forty.
फोर्टी दे दिया। अब देखो बारह पैंतीस तुम्हें तो याद है ना, बारह पैंतीस क्या होता है, यानी ये इवन है और यहाँ थर्टी फाइव है, दो बढ़ा यानी थर्टी सेवन हो गया, यानी फोर्टी से थर्टी सेवन घटेगा कितना हो जाएगा थ्री, और थर्टी सेवन इसमें ऐड हो जाएगा कितना हो जाएगा थर्टी सेवन, यानी सेवेंटी सेवन। बोलो यस या नो, रेंज निकला कि नहीं निकला?
Yes sir. Yes sir.
क्या आपने इसमें पेन लगाया?
Hmm.
बोलो क्या आपने इसमें पेज की खर्च हुआ? डायरेक्ट निकला।
Nine. Hmm.
अब बताओ यहाँ ए is equal to यहां पर नाइन साइन एक्स और यहां पर forty cos x plus fifty है, रेंज बताओ नाइन फोर्टी से कितना होता है फोर्टी वन होता है, फिफ्टी से फोर्टी वन चला गया कितना बच गया नाइन, और यहां पर जोड़ दिए आपका नाइनटी वन।
Nine.
बोलो पेन लगाया क्या?
सर ये वाला फिर से एक बार बताइएगा।
क्या?
ये ये फिर से बताइएगा ये कैसे किया?
अच्छा ठीक से देखिए, यहां नाइन है, यहां फोर्टी है, तो ये ऑड नंबर है ना,
बिल्कुल। हाँ। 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 हाँ हाँ।
यहां एक जुड़ जाएंगे, ये फोर्टी वन हो गए।
अच्छा।
यहां से यहां तक की जो इसकी हैसियत हुई ना, वो अब प्लस माइनस फोर्टी वन हुई।
हम्म। अच्छा।
अब यहां पर ये फिफ्टी पहले से तेरे को था, तो फिफ्टी में से फोर्टी वन घटाएंगे तो कितने बचेंगे?
हम्म।
नहीं।
नाइन।
और इस फिफ्टी में फोर्टी वन ऐड कर देंगे तो कितना बचेगा? कितने आ जाएगा?
नाइन्टी वन हाँ।
नाइनटी वन। अब समझ में आया गया?
हाँ हाँ।
तो आपको ये मान के चलना है कि आपको पेन का इस्तेमाल, पेज का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि बिट्स पिलानी में हम टॉप करें, कॉमेंट के एग्जाम में टॉप करें, तो सबसे पहले शर्त है कि पेन पेज का यूज नहीं करना है, केवल दिमाग का यूज करना है। ठीक है? और आप ऑप्शन को ढूंढें, जैसे यहां पर 991 मिल गया, ऑप्शन को आप क्लिक कर दें। बोलो क्लियर है कि नहीं?
जी सर।
अब समझ में आया? अब मैं इस पर प्रश्न दूंगा, बोलो बना देगा कि नहीं बना देगा?
हाँ।
यहां पर थ्री साइन एक्स है, यहां फोर कॉस एक्स है और यहां सेवन है। बोलो प्रश्न बना कि नहीं बना? क्या हो जाएगा? थ्री फोर से क्या होता है जल्दी बताओ? फाइव। तो सेवन में से फाइव चला गया तो कितना बच गया?
सर माइनस
टू। और सेवन ऐड कर दिया तो कितना हो गया?
टू।
ट्वेल्व।
हम्म हम्म।
क्लियर है क्या?
Yes sir.
करने आ गया?
जी सर।
यानी टाइप फाइव आपने सीख गया, अब आपको टाइप सिक्स सीखना है। यहां टाइप सिक्स देखिए, टाइप सिक्स में क्या है ना, ये टाइप सिक्स, यहां ध्यान दो, sine alpha, sine sixty minus alpha और साइन सिक्सटी प्लस अल्फा, यह आपका प्रश्न आना ही है। अब देखो ये कहां आया था, पहले इसका हम प्रश्न का यूज करना सिखाते हैं। जब तुम ट्रिग्नोमेट्री बना रहा था तो आपके पास आया था साइन टेन डिग्री, सिक्सटी में से टेन चला गया साइन फिफ्टी डिग्री, बोलो, और यहां जोड़ दिया साइन थर्टी डिग्री। क्वेश्चन को यानी सेवेंटी डिग्री, अब बैलेंस करना है तो देखो यहां बीस का अंतर है, यहां पर भी एक साइन थर्टी डाल दिए, अब इसका तुम्हारे पास प्रश्न दे दिया, A is equal to sine ten degree, sine thirty degree, sine fifty degree और साइन सेवेंटी डिग्री। याद कीजिए श्रेया गुप्ता जी, चाहे वो हम सिंगेज वाले का बात करें, घनश्याम तिवानी साहब का या एस के गोयल साहब का, पंकज जोशी साहब का, सब लोग ने क्या किया है, दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड और फॉर्मूला रटवाया है टू साइन ए और साइन बी का। बोलो यस या नो?
Yes sir.
क्या इसकी जरूरत है? नहीं, इसकी जरूरत नहीं है। अपना कंसेप्ट को क्लियर करने की जरूरत है। गौर से देखो, यहां साइन अल्फा है, 60 माइनस अल्फा है, 60 प्लस अल्फा है, तो यहां वन बाई फोर और साइन थ्री अल्फा होता है। अब पूछो क्यों, पूछो
हम्म,
क्यों। अब ये क्यों का रीजन डालने के लिए मुझे पेन का इस्तेमाल चेंज करना पड़ेगा, कर दिया। अब देखो साइन अल्फा को तो मैं कुछ कर नहीं सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता, यानी यहां साइन अल्फा साइन अल्फा हो जाएगा। लेकिन साइन ए माइनस बी और साइन ए प्लस बी को हम कुछ भी कर सकते हैं। गौर से देखो यहां पर, तो यहां पर साइन ए प्लस बी का तुम्हारा फॉर्मूला था sine A into cos B और plus cos A into sine, और यहां पर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला था sine A into cos B minus cos A into cos B A sine B. बोलो बाबू क्लियर है ना? ये दोनों को मल्टीप्लाई किया तो साइन ए प्लस बी और साइन यहां ए माइनस बी, तो यहां पर क्या हो गया, साइन स्क्वायर हो गया। यहां पर हम लोग हल करेंगे तो यहां पर तुम्हारे पास sine square A cos square B और कॉस स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर बी हो गया। बोलो क्लियर है कि नहीं?
जी सर।
अब यहां पर तुम्हारे पास sine square A cos square B और यहां पर तुम्हारे पास कॉस स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर बी हो गया। बोलो भाई, अब तुम्हारे पास क्या है ना कि ये कॉस को चेंज कर दिया, कॉस के क्या कर दिया, चेंज कर दोगे तो यहां पर साइन स्क्वायर ए तो one minus sine square B, यहां पर साइन स्क्वायर बी रहने दो, कॉस को चेंज कर दो तो साइन स्क्वायर ए माइनस आपका साइन स्क्वायर बी हो जाएगा। बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी यहां पर तुम्हारे पास ये रहने दो। अब यहां पर तुम्हारे पास साइन स्क्वायर, यहां पर तुम्हारा अल्फा रहा और वहां पर साइन स्क्वायर 60 डिग्री का वैल्यू तो तुम्हें पता है। बोलो पता है कि नहीं पता है?
जी रूट थ्री बाई four
यहाँ 60 था तो साइन स्क्वायर 60 डिग्री का वैल्यू तुम्हारे पास क्या हो गया? थ्री बाई फोर, और यहाँ पर इसको हम लोग हल कर देंगे, साइन स्क्वायर अल्फा हो गया।
three by four
अब ये तुम्हारा पास फॉर्मूला बन जाएगा आपका one by four sine three alpha का। बोलो क्लियर है?
हाँ सर।
अब देखो इसमें क्वेश्चन को कुछ नहीं करना है, साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू मालूम है ना?
Sir sine to the power three है ना?
है?
साइन क्यूब अल्फा है।
साइन थ्री अल्फा है, थ्री टाइम्स अल्फा,
ठीक है।
ठीक है।
हाँ।
अब यहां पर देखो तुमको क्या करना है, साइन थर्टी का वैल्यू मालूम है, बोलो साइन थर्टी का वैल्यू हाफ हो गया, ठीक है।
हाँ जी सर, वन बाई टू। हाँ।
अब एक गौर से देखो, साइन टेन डिग्री, साइन पचास डिग्री, साइन सेवेंटी डिग्री, इस लॉजिक पर आया कि नहीं आया?
हाँ।
यानी यहां वन बाई फोर हो जाएगा, और साइन थ्री अल्फा है यानी यहां दस है तो दस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन थर्टी हो जाएगा, यानी पुनः हाफ हो जाएगा।
हम्म।
बोलो, यानी इसको हल करेंगे तो वन बाई सिक्सटीन हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म। हम्म yes sir. Yes sir.
बोलो, क्या आपने पेड़ लगाया?
Yes sir. हाँ।
अब देखो इसी से तुम्हारा उत्पत्ति हो जाएगा टाइप सेवन टाइप।
नहीं।
अब बताओ यहां cos alpha, cos sixty minus alpha और कॉस यहां सिक्सटी प्लस अल्फा रहेगा, तो इसको one by four cos three alpha लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो?
हाँ।
अब इसके लिए क्या बुक चाहिए? नहीं, आपको जो मन करता है अल्फा की वैल्यू ले लो। मान लीजिए कि यहां पर टेन मन किया, ले लिया। अब सिक्सटी में से टेन किया तो कितना हो गया? फिफ्टी, और सिक्सटी में टेन जोड़ दिया कितना हो गया? सेवेंटी। अब देखो यहां बीस का अंतर है और यहां पर चालीस का अंतर है, यानी कॉस थर्टी डाल देने से कोई परिवर्तन नहीं है। बोलो यस या नो? क्वेश्चन बना कि नहीं बना? बी नंबर क्वेश्चन तुम बनाओ, अगर कॉस यहां फाइव रखते हो, क्या रखते हो जल्दी बताओ?
Cos five.
तो यहां पर सिक्सटी माइनस फाइव कर दिया, सिक्सटी माइनस क्या कर दिया? फिफ्टी फाइव हो गया कि नहीं? और यहां पर तुम हल किया तो कॉस आपका सिक्सटी फाइव हो गया।
Yes
बोलो क्वेश्चन बन गया कि नहीं बन गया? आप आंसर क्या मारोगे?
हाँ।
वन बाई फोर कॉस पंद्रह डिग्री।
Cos.
बोलो क्लियर हुआ?
Yes sir. Yes sir.
अब तुम्हारे सोच में थोड़ा सा, क्योंकि हम थोड़ा सा एक ब्रेक लेंगे, ठीक है ना, फिर आपको हम जोड़ेंगे क्योंकि एक मीटिंग है।
जी सर।
तो अभी हम लोग एक इसमें हम थोड़ा सा तुमको अभी तुमको होमवर्क करने का सिखा देते हैं कि टाइप सेवन एट जो है तुम कर सकते हो अपने से, कैसे कर सकते हो सोचो। ऊपर में तेरा साइन है, ऊपर में क्या है जल्दी बताओ?
साइन।
साइन। नीचे में क्या है? कॉस।
कॉस।
One by four, one by four से कैंसिल हो गया। ऊपर साइन थ्री अल्फा थे, नीचे कॉस थ्री अल्फा थे, दोनों बन गए, टैन थ्री अल्फा आ गए।
हाँ। हाँ।
बोलो यस या नो, Clear है?
हाँ। Yes sir. Yes sir. Yes sir.
यानी ये टैन पर भी प्रश्न कर सकते हो, बोलो कर सकते हैं, यस या नो?
हम्म। जी सर। हाँ। Yes sir.
यहां पर टैन थ्री अल्फा आ जाएगा, ये आपका टाइप एट हो जाएगा। अगर हम टाइप नाइन की बात करें तो कॉट पर भी कर सकते हैं।
Yes sir.
अब तुम्हारे पास थोड़ा सा सोच, मल्टीप्लाई के लिए तो सोच लिया, ठीक है, इस पर सोचना, चूंकि इस पर काफी प्रश्न, कभी-कभी प्रश्न पूछे जाते हैं। यहां पर टैन अल्फा, यहां ये डायलेमा डाल देता, मतलब वो आपको सर्च करना है कि वहां पर प्लस होगा कि माइनस होगा, और यहां पर tan 60 minus alpha plus minus tan 60 plus alpha. इस डायलेमा को अगर तूने सर्च कर दिया तो इससे एक नया फॉर्मूला बनेगा और वह प्रश्न तुमसे पूछा जाएगा। जैसे बहुत बार JEE वाले पूछे भी हैं, tan 10 डिग्री, अब पूरा क्वेश्चन लिख देंगे तो डायलेमा तुम कर नहीं पाओगे, इसलिए इस डायलेमा पर ही लिख देता हूं। यहां पर tan 50 डिग्री और प्लस माइनस tan 70 डिग्री, या प्लस माइनस तुम अपने अनुसार जब इसको करोगे तो तुम्हारे पास आ जाएगा। यानी ये तुम अभी करके रखो, जो भी लोग देख रहे हैं सारे लोग करके रखें कि ये यहां पर सिंबल क्या होगा, ताकि एक फॉर्मूला बन जाए, अच्छा खासा फॉर्मूला बनेगा और वो tan <clears throat> बनेगा और ये कॉट में ही रहेगा, थ्री टाइम्स में ही जाएगा। यानी अब इसी ढंग से तुम्हारा टाइप टेन पर अगर हम बात करें तो यहां पर कॉट में भी मैं चाहूं तो डायरेक्ट लिख सकता हूं, लेकिन वहां पर आपकी दिमाग नहीं खुलेगा। तो आपका जो हम लोग का मेन मकसद है कि विदाउट पेन विदाउट पेपर हम लोग मैथमेटिक्स की सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो JEE मेन की बात करो, एडवांस की बात करो, वहां कैलकुलेशन आपको डायरेक्ट हो सकता है। यहां पर भी तुम थोड़ा सा सोच के देखो, तुम्हारे पास यहां कॉट 60 माइनस अल्फा और यहां पर कॉट यहां 60 प्लस अल्फा, इस पर भी तुम सोच के देखो। और यहां पर क्वेश्चन तुम्हारा कॉट 10 और कॉट 50 और कॉट 70 डिग्री पर हम लोग बात करेंगे। तो आज यहां पर 10 तक जो तुम लोग को सोचना है, हम लोग पुनः मिलेंगे आपको 40 मिनट के बाद। हमारा टेक्निकल टीम सबको फोन कर लेगा और हम लोग मिलते हैं।
क्लियर है बाबू?
यस सर, ठीक है।
ठीक है, चूंकि एक मीटिंग आ गया है तो हम लोग करेंगे, लेकिन चूंकि आज कम से कम इसको हम लोग पहुंचा देंगे तीस टाइप तक, ठीक है।
हाँ। ठीक है सर।
चालीस मिनट के बाद फिर हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोग उस पर प्रयास करते रहें कि यहां पर प्लस होगा कि माइनस होगा, ठीक है।
ठीक है सर।